अब पढ़ते हैं मध्य प्रदेश का सल्तनत काल का इतिहास। ठीक है, 1206 से लेकर 1226 ईस्वी तक का, 1526 ईस्वी तक का।
हम्म। 1526। हम्म।
तो 1206 में दिल्ली में किसका शासनकाल था?
कुतुबुद्दीन ऐबक।
कुतुबुद्दीन ऐबक का। और 1526 तक किसका था?
मुगल।
मुगल आ गए थे। परमारों के बाद मालवा खिलजी साम्राज्य का अंग बना। अब परमार चले गए, उसके बाद खिलजी आ गए हमारे पास।
हम्म। हम्म।
इसके बाद ये तुगलक शासकों के साम्राज्य का एक प्रदेश बन के रह गया। नवाबों ने मांडू को अपनी राजधानी बनाया। जो यहाँ के नवाब थे तुगलक, उन्होंने मांडू को राजधानी बनाया।
हम्म। हम्म।
अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में 1305 मालवा खिलजी साम्राज्य का अंग बना था।
हम्म।
तो 1305 में मालवा पे कौन आ गया था? खिलजी साम्राज्य।
हम्म।
तैमूर के आक्रमण के उत्पन्न गड़बड़ियों की स्थिति में दिल्ली के सुल्तान का साम्राज्य छिन्न भिन्न हो गया।
हम्म।
इसका लाभ उठाकर मालवा के तात्कालिक गवर्नर दिलावर खां, क्या नाम है?
दिलावर खान।
दिलावर खां गौरी ने सन 1401 में स्वतंत्रता की घोषणा करी।
हम्म।
ठीक है, दिलावर खां का पुत्र अल्प खां, क्या नाम था?
अल्प खान।
अलप खां, अलप खां, जिसने होशंग शाह की उपाधि, समझ में आ गया? तो होशंग शाह का बचपन का नाम क्या था?
हम्म।
अल्प खां।
अल्प खान।
याद रहेगा, होशंग शाह की बचपन का नाम अल्प खां की उपाधि धारण की, जो कि अत्यंत प्रतापी साबित हुआ।
अल्प खान। हम्म।
ठीक है, और होशंग शाह का मकबरा कहाँ पर है? मांडू में है।
मांडू में।
होशंग शाह का संगमरमर का मकबरा मांडू में स्थित है।
हम्म।
सन 1436 में मालवा का राज्य मोहम्मद खां खिलजी ने हथिया लिया। अब कौन आ गया भैया इसके बाद?
मोहम्मद खां खिलजी।
महमूद खां खिलजी आ गया।
महमूद खां खिलजी।
अब हथिया तो लिया इसने, खिलजी वंश के शासक वहां राज करते रहे। 1535 में गुजरात के बहादुर शाह, अब कौन आएगा? गुजरात के बहादुर शाह ने मांडू पर अधिकार जमाया।
गुजरात के बहादुर शाह।
बहादुर शाह ने मांडू से खिलजी राजवंश का अंत किया। अब बहादुर शाह आ गया।
हम्म।
ठीक है। <clears throat> मालवा के गौरी और खिलजी सुल्तानों के समय मांडू एक वैभवपूर्ण नगर रहा। कुल मिला के सल्तनत काल के समय पर मांडू मांडू और मांडू था। ठीक है, चल मुगलों का आगमन।
हम्म।
मुगलों का आगमन कब आया? 1526 से लेकर 1858।
1526। 1858।
1858 में क्या हुआ था?
1857 में प्लासी का युद्ध हुआ था।
अरे 1757 में हुआ था वो तो।
हाँ, 1885 58।
1857 की क्रांति और 1858 में भारत शासन अधिनियम आया, जिससे रानी बन गई भारत की प्रमुख।
हाँ, भारत शासन अधिनियम। हम्म।
ठीक है, तो मुगल खत्म।
हम्म।
बहादुर शाह को कहाँ भेज दिया?
बहादुर शाह को जेल भेज दिया था वहाँ काला पानी में।
रंगून रंगून रंगून।
हाँ, अंडमान निकोबार में।
ठीक है, 1526 में इब्राहिम लोदी मर गया।
हम्म।
उसके हारने के बाद बाबर जो था मुगल बादशाह के रूप में मध्य प्रदेश के ग्वालियर, चंदेरी, रायसेन पर अपना कब्जा जमा लिया।
हम्म।
हुमायूं ने, अब ये हुमायूं जो है अपना बाबर का बेटा हुमायूं, हुमायूं ने मंदसौर को अपने अधिकार में कर लिया।
हम्म।
उसके बाद उज्जैन, धार, मांडू को अपने राज्य में मिलाया। ठीक है, मालवा पर शेरशाह का ठीक है, मालवा पर फिर क्या हुआ?
हम्म।
हुमायूं के बाद कौन आएगा? शेरशाह, शेरशाह सूरी।
शेरशाह सूरी आएगा। हम्म।
शेरशाह सूरी के बाद फिर कौन आएगा? अकबर का राज रहा।
अकबर आएगा।
राजगोंड, अब ये राजगोंड जो है जनजाति, पर ये दो प्रकार की होती है, एक होते हैं धुरगोंड और एक होते हैं राजगोंड। राजगोंड वो होते हैं जिनके पास आज की तारीख में बहुत ज़मीनें हैं।
हम्म।
ठीक है, मुगल काल में मध्य प्रदेश के राजगोंड वंश काफ़ी प्रभावशाली रहा। इसकी राजधानी गढ़ा, क्या थी?
हम्म। गड़ा।
गढ़ा थी। गढ़ा जबलपुर से 4 मील की दूरी पर स्थित एक अलग बस्ती थी।
हम्म।
उसकी राजधानी पहले
चौरागढ़।
चौरागढ़ और फिर मंडला में रही।
मंडला।
इस वंश का सबसे प्रतापी सम्राट जो था शाह था।
संग्राम।
ठीक है, संग्राम शाह, संग्राम शाह था।
शाह। शाह।
संग्राम शाह ने अपने पराक्रम में 52 गढ़ी अथवा 52 गढ़ी जिसको कहते हैं, 52 गढ़ी अथवा जिलों पर अधिकार कर लिया।
बावनगढ़ी। हम्म।
सागर, दमोह, जबलपुर, भोपाल, नर्मदा घाटी और सतपुड़ा की उच्च सहभूमि में कुछ भाग उसके शामिल राज्य में थे।
हम्म।
नरसिंहपुर का चौरागढ़ का किला, नरसिंहपुर का चौरागढ़ का किला, तो याद रखना चौरागढ़ का किला कहाँ पर है?
नरसिंहपुर।
नरसिंहगढ़ में। तो नरसिंहपुर का चौरागढ़ का किला उसी ने निर्मित कराया था। किसने करवाया था?
संग्राम शाह ने।
संग्राम शाह ने। संग्राम शाह कौन था? राजगोंड वंश का राजा।
राजगोंडा वंश राजा।
सन 1541 में संग्राम शाह की मृत्यु हो गई। ठीक है, संग्राम शाह 1541 में मर गया।
हम्म।
उसके बाद उसका पुत्र दलपत शाह, कौन बना? दलपत शाह गद्दी पर बैठा।
दलपत शाह।
उसने केवल 7 वर्ष ही क्या करा? राज्य किया। उसकी मृत्यु के उपरांत दलपत शाह की पत्नी चंदेल वंशीय वीरांगना दुर्गावती, कौन बैठेगी?
शासन किया। राजवंशी वीरांगना दुर्गावती।
अब दलपत राय की विधवा कौन थी ये पूछेगा तो दलपत शाह की, तो दलपत शाह की विधवा थी रानी दुर्गावती ने 16 वर्ष तक गोंडवाना का शासन किया, कुशलता से चलाया।
हम्म। हम्म। हम्म।
और 1564 में अकबर के आसफ खां, अब अकबर ने किसको भेजा? आसफ खां को।
आसफ खां उसका बॉडीगार्ड था।
आसफ खां को गोंडवाना पर आक्रमण करने की आज्ञा दी। रानी दुर्गावती मातृभूमि की रक्षा के लिए लड़ते हुए अकबर को कड़ी चुनौती देते हुए वीरगति को प्राप्त हुई। गोंड वंश के राजाओं ने
गेडला।
खेड़ला जो कि बैतूल जिले में है और देवगढ़ जो कि छिंदवाड़ा जिले में है, भी स्वतंत्र राज्य स्थापित किए थे।
खेड़ला। हम्म। हम्म। हम्म।
खेरड़ा राज्य का संस्थापक जेतपाल था। 2 शताब्दियों तक, 12वीं शताब्दी 14वीं शताब्दी तक खेरला में गोंडों का शासनकाल रहा। अकबर ने असीरगढ़ के किले पर अधिकार कर निमाड़ और खानदेश पर भी कब्जा जमाया। बुंदेलखंड के राजाओं ने, अब बात कर रहे हैं अपन बुंदेलखंड, अभी अकबर और इनकी बात चल रही है, तो बुंदेलखंड के राजाओं ने मुगल के खिलाफ लगभग 25 वर्षों तक, कितने वर्षों तक?
हम्म।
25 वर्षों तक संघर्ष किया।
25 वर्षों तक।
मुगल काल में बुरहानपुर अत्यंत महत्वपूर्ण केंद्र रहा। बुरहानपुर असीरगढ़ वाला किला, लास्ट वाला, यह दक्षिण का प्रदेश राजधानी भी कहलाता था। मुगल काल में समस्त मध्य प्रदेश मुगलों के अधिकार में ही था। ठीक है। <clears throat>